हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो मैं चानले तो आजम पढ़ने वाले हैं कोशन नमर 15 वाट डू जो मीन वाई प्रेसिपिटेशन रेक्शन एक्स्पेंड वाई गिबिंग एक्जम्पल्स तो आजए देखते हैं आंसर एक रेक्शन में जब हमें एक ऐसा सॉलिड मिलता है जो की इन सॉलिवल होता है उस मिक्श्चर में जा उस सलूशन में उसे हम बोलते हैं प्रेसिपिटेशन रेक्शन ऑम कार्वनेट में कАल्शिम क्लोराइट जैसे ही ढालते हैं तो हमारे पास आता है कल्शिम कार्वनेट प्लस सॉलिवल होता है और यह जो है CACO3 यह insoluble होता है तो इसे बोला जाता है precipitate सेम यहां पे next जो example है sodium sulfate plus barium chloride जहां पे barium sulfate और sodium chloride मिलेगा अगेन यह जो barium sulfate है यह एक precipitate है तो किसी भी reaction में जब एक insoluble solid substance बचता है बाद में जो की insoluble होता है उसे बोला जाता है precipitate आई होब यह कोशन आपको समझा चुका होगा